सुप्रीम कोर्ट ने दागी विधायकों और मंत्रियों और नेताओं के खिलाफ जो फैसला दिया, उसके बाद उत्तराखंड में भी सुगबुगाहट तेज हो गई है कि क्या सरकार और विधानसभा ऐसी कार्रवाई करेगी, सुप्रीम कोर्ट ने जो गाइडलाइंस दी है या जो निर्देश दिए हैं उस पर क्या अमल किया जाएगा। इन सब पर बात करने के लिए हमारे संग उत्तराखंड विधानसभा के अध्यक्ष Premchand aggarwal जी हैं। सर, सबसे पहले तो आप चूंकि गार्जियन हैं उत्तराखंड विधानसभा के, तो इस फैसले को कैसे देखते हैं?
देखिए, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जो निर्णय दिया है, जो उनका वर्डिक्ट आया है, निश्चित रूप से साधुवाद का पात्र है सुप्रीम कोर्ट, और मैं उसके लिए बहुत ही बधाई दे रहा हूँ। और आने वाले समय में जो आपराधिक प्रवृत्ति के जो लोग हैं, जो राजनीति को माध्यम बना के आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं, उस पर कहीं ना कहीं रोकथाम लगेगी। मुझे ऐसा लगता है कि कुछ टाइम से ज़्यादा प्रचलन हुआ कि जो आपराधिक प्रवृत्ति के लोग, उनको एक बहुत आसानी से वो जो है राजनीति को माध्यम बना के आगे बढ़ने का प्रयास करते थे। आने वाले टाइम पे इसमें बहुत बड़ी रोक लगेगी। और चूँकि राजनीतिक क्षेत्र जो है वो सेवा भाव का क्षेत्र है, उसमें अपराध करने वाला व्यक्ति यदि आ जाएगा तो उसमें कहीं ना कहीं प्रतिभा छिपती है। तो मैं इसके लिए बहुत बधाई दे रहा हूँ और निश्चित रूप से ये हमारे राजनीतिक क्षेत्र के, मैं तो सभी के लिए कह रहा हूँ, आपराधिक प्रवृत्ति का व्यक्ति किसी भी क्षेत्र में उसको जगह नहीं मिलनी चाहिए।
उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में बात करें तो हमारे विधानसभा में इस वक्त मौजूदा स्थिति क्या है?
देखिए, अभी एकदम तो मैं ये नहीं कह सकता, एग्जैक्ट फिगर तो मैं नहीं दे सकता, लेकिन कुछ हमारे माननीय विधायकगण जो इसमें हैं, तो आपराधिक प्रवृत्ति का तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन ये मैं ज़रूर कह सकता हूँ कि जो जनहित में जो लोग आंदोलन करते हैं, जो जनहित में जनता के लिए और विभिन्न प्रकार के आज चाहे वो विरोध में रहे हों, विपक्ष में रहे हों, तो उनके ऊपर केस चल रहे होंगे, वो एक अलग प्रकृति हो सकती है, उसका उसको इस तरह से जोड़ के नहीं दे सकते। आपराधिक प्रवृत्ति का भी आपको कैटेगरी करनी पड़ेगी। यदि आप जनता के हित में कोई आंदोलन कर रहे हैं, जनता के लिए आंदोलन कर रहे हैं और उस पर आपराधिक मुकदमा कायम होता है, ये दिगर है। एक मैं व्यक्तिगत तौर पे कोई अपराध कर रहा हूँ, कोई मैं इस प्रकार के आरोप मेरे पे लग रहे हैं जो वास्तव में जो संगीन अपराध की श्रेणी में जो आते हैं, उस प्रवृत्ति का यदि कहीं ना कहीं कोई व्यक्ति है तो मुझे लगता है कि ऐसे मामलों में सुप्रीम कोर्ट की निगाह जरूर होगी।
चलिए आंकड़े हम बता देते हैं। सत्तर विधानसभाओं में बाईस ऐसे विधायक हैं जिन पर मुकदमे दर्ज हैं। कई लूट है, हत्या के प्रयास हैं, डकैती है, ये अपराध की श्रेणी में आते हैं, जनहित से जुड़े तो मुद्दे नहीं हैं।
22 में से 17 भाजपा के हैं और चार कैबिनेट मंत्री ऐसे हैं जो सीधे बड़े मामलों में जिन पर आपराधिक मुकदमा दर्ज है, ये एडीआर की रिपोर्ट भी कहती है और विधानसभा की जो आपकी लिस्ट है उस पर भी ये दर्ज है। तो क्या इन अपराधियों प्रवृत्ति से जुड़े जो केसेस चल रहे हैं इन्हें आप जनहित मानते हैं या क्रिमिनल केस मानते हैं?
देखिए, मेरे को इसकी जानकारी नहीं है और यदि जैसे मैंने पहले कहा, जनहित में किए गए आंदोलन पे यदि मुकदमा गलत लगा है, वो प्रवृत्ति अलग है, और यदि इंटेंशनली कोई दूसरा अपराध यदि कोई भी व्यक्ति करता है, वो प्रवृत्ति अलग है। इसको इस तरह से कैटेगरी आप कर सकते हैं। मेरे विधानसभा में आपने बताया कि 22 इस प्रकार के लोग हैं, क्योंकि मेरी जानकारी में नहीं है और जिस बात की मुझे जानकारी है मैं उस पर क्या टिप्पणी करूँ।
ये ऐसे मिनिस्टर्स हैं जो बड़े सीनियर हैं विधानसभा में आपके और उन पर ये मुकदमे दर्ज हैं और आपको जानकारी नहीं है। अगर नहीं भी है तो अब सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद आप क्या स्टेप लेने वाले हैं?
देखिए, मैंने कहा ना कि सुप्रीम कोर्ट ने जो वर्डिक्ट दिया है, जो मेरी जानकारी में है, हो सकता है मेरी जानकारी गलत हो, उसमें दिया है कि आने वाले टाइम पे जो टिकट आप देने वाले हैं, आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों को टिकट क्यों आप दे रहे हैं, क्या वजह उसकी है, या जिसको आप ऐसे व्यक्ति को कोई कारण है कि आप टिकट दे रहे हैं तो उसको आप सार्वजनिक करिए, और जो उसके अलावा कोई व्यक्ति उससे बेहतर है और आप उसको टिकट दे रहे हैं गलत व्यक्ति को, तो आप उसका कारण बताइए। ये आने वाले टाइम के लिए वर्डिक्ट है। पिछले जो भी हमारे इस प्रकार के आरोपित व्यक्ति हैं, जिनको आप भी आरोपित मान रहे हैं, मैं ये तो नहीं कह रहा कि वो बहुत साफ साफ है, लेकिन उनके पर वो वर्डिक्ट लागू नहीं हो रहा है।
आपके बारे में कहा जाता है कि आप बड़ा साफ बोलते हैं और बड़े बेबाकी से अपनी बात रखते हैं। क्या विधानसभा अध्यक्ष एक गार्जियन होता है, उसके नीचे जो विधानसभा में सदस्य बैठते हैं अगर साफ सुथरी छवि के होंगे तो जनहित के काम ज़्यादा होंगे, आपराधिक होंगे तो वो स्वयं के लाभ के काम ज़्यादा करेंगे और एक शेल्टर, एक शरण के लिए वो आएंगे। विधानसभा में आपके दागी न हो, इसके लिए क्या आप पहल करेंगे कि ऐसी कोई सूची या ऐसा ऐसा कोई निर्देश कि वो सार्वजनिक करें, या मुख्यमंत्री जी से कहेंगे कि क्या वो अपने सदस्यों के बारे में जानकारी जनता तक पहुँच दें?
देखिए, मैंने कहा ना कि कोई भी क्षेत्र ऐसा नहीं कि जहां अपराधियों को आना चाहिए। मैं तो हर क्षेत्र की बात कर रहा हूँ, मैं अपने विधानसभा की या उत्तराखंड की परिप्रेक्ष्य में नहीं कह रहा हूँ, मैं आपके मीडिया के क्षेत्र में भी कह सकता हूँ, अपराधी तो कहीं भी गलत है, किसी भी क्षेत्र में नहीं आना चाहिए।
जी।
मेरे यहाँ जैसा आप बता रहे हैं, अध्ययन करने के बाद क्या अगला स्टेप हमारा होगा, वो अध्ययन, उस वर्डिक्ट के अध्ययन के बाद इसमें विषय सामने आएगा। फिर भी मैं आपके माध्यम से कहना चाह रहा हूँ, अपराधी किसी भी क्षेत्र में किसी भी रूप में उसको समावेश नहीं होना चाहिए, वो नहीं आना चाहिए। आपराधिक व्यक्ति यदि उसकी प्रवृत्ति आपराधिक है, तो मैं समझता हूँ कि वो हम सबके लिए बहुत चिंता का विषय है।
कहने में अच्छा तो नहीं लग रहा है, लेकिन जो एडीआर की रिपोर्ट है उस पर एक मामला आप पर भी दर्ज दिखाया गया है, वो क्या है?
मेरे यहाँ पिछले दिनों बहुत अच्छा आपने सवाल किया, वो भी शायद आपराधिक श्रेणी में होगा। यदि पुलिस किसी भी रूप में गलत काम करेगी तो अब आप बताइए कि विधायक का क्या जिम्मा होगा। मैंने यदि उसका प्रतिरोध किया और उस आधार पर मैं यदि अपराधी हो गया तो आप स्वयं निर्णय कर लीजिए मैं उस श्रेणी का अपराधी हूँ या उस श्रेणी का अपराधी हूँ। यदि मैं जनहित में जनता के लिए और लड़ाई लड़ रहा हूँ और फिर मेरे पे आपराधिक प्रवृत्ति का केस लग गया तो मैं समझता हूँ जनहित में उठाया हुआ विषय, मेरा इतिहास है कि आज तक कोई मर्डर का, लूट का, जिसकी आप संगीन अपराध की बात करें नहीं है, तो ये जनहित में उठाया हुआ विषय जो मैंने एक बार पहले कहा आपसे, हालाँकि मुझे नहीं पता आप ये सवाल मेरे से करने वाले हैं। यदि वो मेरे ऊपर वो अपराध आपराधिक प्रवृत्ति का उन्होंने मुकदमा कायम किया है तो मान लीजिए मैं भी अपराधी हूँ, इसको यदि अपराध मान सकते हैं। भाई आप ये देखिए, जनप्रतिनिधि जनता के लिए जनहित में मुद्दे नहीं उठाएगा या जनता के खिलाफ कोई भी अधिकारी, कोई भी कर्मचारी, कोई भी पुलिस का व्यक्ति यदि उसको प्रताड़ित करेगा तो एक निश्चित रूप से जनप्रतिनिधि का या सामान्य व्यक्ति का भी फर्ज बनता है कि उस गलत काम का वो विरोध करे। वो विरोध मैंने किया।
क्रिया की प्रतिक्रिया होती ही है, ये स्वाभाविक मानव प्रवृत्ति है। आखिर में मैं आपसे ये पूछूँगा कि अब जल्द ही हम चुनाव में चले जाएँगे, दो साल बचा हुआ है विधानसभा कार्यकाल को, क्या आपको लगता है कि अब आने वाले समय में जब हम विधानसभा नई गठित करेंगे चुनाव में, तो पार्टियाँ चाहे भाजपा हो चाहे कांग्रेस हो, उसे इस चीज़ को दिमाग में रखना चाहिए कि शरणस्थली न बने राजनीति अपराधियों की। आप गार्जियन हैं विधानसभा के, क्या आप आने वाले समय में अपनी पार्टी को ये बताएँगे या कहने की कोशिश करेंगे कि ऐसे लोगों को राजनीति से दूर रखा जाए?
नहीं, मैं अपनी पार्टी नहीं, मैं तो सभी से आग्रह कर रहा हूँ, हर पार्टी से आग्रह कर रहा हूँ। और मेरे ख्याल में पार्टी भी, कोई भी पार्टी आपराधिक लोगों को शेल्टर नहीं देती है। अब किसी ना किसी माध्यम से कोई ना कोई अपराधी व्यक्ति इस प्रकार से जो घुसता है और उसका कहीं ना कहीं उसका जो बैकग्राउंड है, वो उसका जो चरित्र है, उसका जो स्वभाव है आपराधिक प्रवृत्ति का, उसके बाद यदि वो घुसता है तो निश्चित रूप से पार्टी को, कोई भी पार्टी, मैं अपनी पार्टी की बात नहीं, मैं सभी पार्टी से कह रहा हूँ कि ऐसे लोगों को राजनीति में प्रवेश नहीं कराया जाना चाहिए।
बहुत शुक्रिया आपका। ये थे Premchand aggarwal जी, उत्तराखंड विधानसभा के अध्यक्ष हैं। इन्होंने कहा है पार्टी कोई भी हो, अपराधी को नहीं आना चाहिए सदन के अंदर, क्योंकि वहाँ जनहित से जुड़े मुद्दे सामने आते हैं। आपको एक जानकारी और दे दें कि 2012 में जहाँ उत्तराखंड की विधानसभा में 27 फीसदी अपराधी थे, इनकी संख्या 2017 की विधानसभा में आकर इकतीस फीसदी हो गई है। अब देखना ये होगा कि अगली विधानसभा में ये आंकड़े घटते हैं या बढ़ते हैं। कैमरामैन इमरान खान के साथ आशीष तिवारी, जय भीम टीवी, देहरादून।